नमो नारायण। जय गौ माता, वंदे मातरम। भारती को प्रणाम और हृदय से ओम शम शनिश्चराय। प्रिय दर्शकों, मित्रों, साथियों, हृदय से आपका स्वागत है gurumantra with daati maharaj के आपके अपने चैनल। मित्रों, साथियों, विद्वानों का मत है, गुरुजनों का मत है, अगर भाग्य पर भरोसा है तो जो तकदीर में लिखा है वही पाओगे, लेकिन साथियों अगर खुद पर भरोसा है तो जो चाहोगे वो पाओगे। ऐसा मैंने देखा है, वही आपको बता रहा हूं, ये अनुभव किया मैंने। ओम नमो नारायण। अब मैं बात करूंगा बुधदेव की। बुधदेव नौग्रहों में राजकुमार पद पर विराजमान, बुद्धि, कम्युनिकेशन, व्यापार के कारक बुधदेव है। बुधदेव 2 अप्रैल 2024 को मेष राशि में वक्री हो रहे हैं। 2 अप्रैल 2024 सुबह तीन बजकर पैंतालीस मिनट पर बुधदेव मंगलदेव की राशि मेष में वक्री होंगे और मेष राशि में बुधदेव 9 अप्रैल 2024 तक विराजमान रहेंगे और 9 अप्रैल को 9 अप्रैल को बुधदेव वक्री अवस्था में मीन राशि में संचरण करेंगे और मीन राशि में बुधदेव नीच के होते। बुधदेव का यह संचरण सावधानी का संकेत दे रहा है भाई। 24 अप्रैल तक बुधदेव मीन राशि में वक्री अवस्था में संचरण होंगे और मीन राशि में बुधदेव नीच के माने जाते हैं। जब बुधदेव मेष राशि में वक्री होते हैं ना, तो वाणी में आक्रोश, अग्रेशन की संभावना देता है। अक्सर यह देखा गया है कि व्यक्ति अपनी गहरी सोच के कारण अनावश्यक गलतफहमियां पाल देता है, फॉल्स इल्यूजन पैदा होते हैं उसके दिमाग में। जब भी बुधदेव मेष राशि में वक्री होते, बिना सोचे समझे व्यक्ति निर्णय लेता है। राजनीति के क्षेत्र में यदि कोई व्यक्ति है और उनकी मेष राशि है, उनकी कर्क राशि है, उनकी तुला राशि, उनकी मकर राशि, ये समय पूर्णतः सावधानी का है। क्योंकि बुधदेव जब मेष राशि में वक्री होते, बिना सोचे समझे व्यक्ति निर्णय लेता है और भाषा में कंट्रोल नहीं रहता है, तो कामकाज, कारोबार, नौकरी में अनावश्यक उठापट का संकेत मिल रहा है। और 24 अप्रैल तक संयम और धैर्य और सूझबूझ से काम नहीं किया तो मोटा नुकसान भी हो सकता है। वे लोग जो टूरिज्म में है, ट्रांसपोर्ट में है, तकनीकी क्षेत्र में है, पत्रकारिता में है, मीडिया में है, एंकर है या एक्टर है, जो या लेखक है या डायरेक्टर है, उन्हें विशेष रूप से 24 अप्रैल 2024 तक सावधान रहना पड़ेगा। नैतिकता का दामन पकड़ के रखना और अपने दायरे में रहकर काम करना पड़ेगा। यात्राओं में विशेष सावधानी बरतनी पड़ेगी क्योंकि मेष राशि में बुध वक्री हो रहे। या तो आपकी गाड़ी छूट सकती है, आपकी ट्रेन छूट सकती है। आप कहीं यात्रा में जा रहे हैं, आप नीचे उतरे और गाड़ी निकल गई, कोई आपके साथ दगा कर सकता है, चीट कर सकता है।
तकनीकी क्षेत्र में कई समस्याओं का संकेत नजर आ रहा है। आप तो कंप्यूटर पर बैठे हैं, अचानक कोई की दब गई, आपका डाटा उड़ गया। तो इस समय तकनीकी क्षेत्र में विशेष सावधानी बरतनी पड़ेगी। हार्ड डिस्क में डाटा पहले से सेव नहीं रखा तो मोटा नुकसान हो जाए। जल्दबाजी निर्णय और शॉर्टकट से लाभ कमाने की प्रयास नुकसान दे सकता है। मेष राशि में जब बुधदेव आते हैं, स्व अवलोकन की जरूरत पड़ती है, उमंग और उत्साह बढ़ेगा, कुछ कर गुजरने की लालसा होगी, आत्मचिंतन का मौका मिलेगा, स्व अवलोकन का मौका मिलेगा, आत्मबल मजबूत होगा। तो इन जो सकारात्मक चीजें इनको लेकर लाभ उठाने का प्रयास करें, क्योंकि इस समय विशेष ऊर्जा रहेगी। बुधदेव आपको भीतर से कुछ करने के लिए उकसाएंगे, ऐसे काम जो आपको छोड़ सके उनको पुनः करने के लिए उकसाएंगे। तो पुराने काम शुरू हो सकते हैं, नए काम को नए आइडिया के साथ करने को प्रेरित कर सकते हैं बुधदेव, क्योंकि मेष राशि में वक्री हो रहा है। बुधदेव जो मेष राशि में वक्री होते हैं ना, तो गड़े मुर्दे भी उखड़ते हैं, ध्यान रखिएगा। यहाँ बुधदेव आपको ये संकेत जो मिल रहा है कि रिश्तों को मजबूती करने का मौका मिलेगा, यानी बहुत ज़रूरी है। गड़े मुर्दे का मतलब कोई पुराने रिश्ते थे और आपस में झंझट हुआ और दूर हो गए। यहाँ बुधदेव ये भी संकेत दे रहे हैं कि रिश्तों में पुनः मिलन का संयोग हो, डाइवोर्स तक की जो बात पहुंची नए रिश्तों में तब्दील हो सकती है, क्योंकि वक्री बुध रिश्ते मजबूत जरूर करेगा। बुधदेव का वक्री होना आपको नई अपॉर्चुनिटी भी दे सकता है, लेकिन चुनौतियों की कमी भी नहीं है। इसलिए निर्मल बुद्धि, सहज बुद्धि से काम करें, रिश्तों में प्रगाढ़ता लाए, कार्यों को सूझबूझ से करें, आपको सफलता मिलेगी। ये बुधदेव मेष राशि में नौ दिन, नौ, नौ अप्रैल तक रहेंगे, उसके बाद वो नीच राशि मीन में चले जाएंगे और ये विशेष सावधानी का समय होगा 9 अप्रैल से लेकर 24 अप्रैल तक। अब 12 राशियों पर क्या प्रभाव पड़ेगा? जब मीन राशि में भी बुधदेव आ जाएंगे तो तब 12 राशियों पर क्या प्रभाव पड़ेगा? मैं कहूंगा विशेष सावधानी का समय है, चाहे वो कारोबार में हो, चाहे नौकरी में हो, चाहे राजनीति में हो, चाहे एजुकेशन में हो, हर क्षेत्र में बुधदेव इस समय साधन, सा, सावधानी का संकेत दे रहा है। इन संपूर्ण ग्रह युगों के आधार पर 2 अप्रैल से लेकर 24 अप्रैल तक 12 राशियों का बुधदेव का वक्री होने का क्या प्रभाव पड़ेगा, आपके राशिफल की बात करूंगा। ये राशिफल आपका चंद्र राशि, नाम राशि पर आधारित राशिफल पुरुषों के लिए भी है, महिलाओं के लिए भी है, बुजुर्गों के लिए भी है, बच्चों के लिए, सबके लिए राशिफल है। और लेकिन ये जनरल प्रोडक्शन है, ये जनरल प्रोडक्शन है। आप जानना चाहते हैं कि बुधदेव आपको इस महीने क्या संकेत दे रहे हैं, तो नीचे नंबर आ रहे, उन नंबरों पर संपर्क आप कर सकते हैं। चलिए अब मैं 12 राशियों में से सबसे पहली राशि भचक्र की मेष राशि है, उसके बारे में चर्चा करता हूं। मेष राशि वालों के लिए बुधदेव तीसरे और छठे भाव का स्वामी होकर लगन भाव मेष राशि में वक्री होंगे। बुधदेव यहाँ तीन भावों को प्रभावित करेगा, तीसरा, छठा और लगन। तीसरा भाव छोटे भाई बहन है, पुरुषार्थ है, मार्केटिंग है, कम्युनिकेशन स्किल है, डॉक्यूमेंट है, यात्रा है। छठा भाव रोग है, ऋण है, रिपु है, नौकरी है, सेवा है, कंपटीशन है। लगन आप स्वयं है, आपका व्यक्तित्व और आपकी हेल्थ है।
तो यहां बुधदेव आपको मनोनुकूल कार्य करने का अवसर देगा। इस समय आपकी कला और कौशलता का पूरा पूरा लाभ उठाएंगे। नौकरी में मनोनुकूल प्रमोशन, स्थानांतरण और वेतन वृद्धि का योग है। मनोबल बहुत मजबूत होगा, पारिवारिक वातावरण अनुकूल रहेगा, सामाजिक सेवाओं के साथ स्व अवलोकन का मौका मिलेगा। वैवाहिक जीवन में पूर्ण सफलता और शांति का वातावरण नजर आ रहा है। जीवन साथी का मनोनुकूल सहयोग प्राप्त होगा। जीवन साथी के संबंधों में अनुकूलता आएगी। पिता पुत्र के रिश्तों में मजबूती आएगी। पिता का पूर्ण प्यार और पैसा मिलेगा। परंतु कामकाज का बोझ और निरंतर ऊर्जा के साथ काम करने की वजह से मानसिक और शारीरिक थकान का अनुभव आप कर सकते हैं। इस समय सिरदर्द, नींद संबंधी कुछ तकलीफ का संकेत मुझे नजर आ रहा है। आप युवा है, विद्यार्थी हैं, कामकाज, कारोबार, नौकरी, व्यवसाय, पढ़ाई में की गई मेहनत और परिश्रम का मनोनुकूल फल प्राप्त होगा। विशेष रूप से तकनीकी क्षेत्र, कंप्यूटर है, इलेक्ट्रिक का क्षेत्र है, इस क्षेत्र में काम करने वाले, अध्ययन करने वाले विद्यार्थियों के लिए लाभ का संकेत है। विशेष सावधानी क्या वो मैं बताना चाहता हूं। खर्चों को लेकर सावधान रहे, बड़ा निवेश नुकसान दे सकता है, शत्रु षड्यंत्र कर सकता है, फॉल्स इल्यूजन से नहीं बचे तो घर में कलह हो सकता है। स्वास्थ्य को लेकर लापरवाही नहीं। यह है 24 दिन का विशेष सावधान। क्या उपाय करें? हर रोज सूर्य उदय से 12 मिनट पहले पीपल के वृक्ष में जल अर्पित करें और मानस जाप गायत्री का करके ये जल अर्पित कर दें। हर रोज लगातार 24 दिन। नमनन बात करते हैं वृषभ राशि। वृषभ राशि वालों के लिए बुध दूसरे और पांचवें भाव के स्वामी होकर द्वादश भाव मेष राशि में वक्री होंगे। दूसरा भाव वाणी है, कुटुंब है, धन है, बैंकिंग है, भोजन है। पंचम भाव रिलेशन है, संतान है, शेयर मार्केट है, सलाह है, मनोरंजन है, शिक्षा है, लर्निंग है। और द्वादश भाव खर्चा है, इन्वेस्टमेंट है, कानूनी दावपेच है, निजी पारिवारिक सुख है, निजी बेड है, अस्पताल है, अध्यात्म है। तो यहां पर भी बुधदेव तीन भाव विशेष रूप से प्रभावित कर रहे हैं। व्यवसाय में, नौकरी में, आर्थिक दृष्टिकोण वृषभ राशि वाले बुधदेव का मेष राशि में वक्री होना अनुकूलता का संकेत नहीं दे रहा है। अनावश्यक कार्य बाधाओं का सामना करना पड़ेगा। कामकाज में विवाद और कानाफूसी परेशान देगी। कान के कच्चे रहे तो आपको राजनीतिक हानि हो सकती है। बहुत जरूरी इस समय हर कार्य को सावधानी से करें, सूझबूझ के करें और कान के कच्चे नहीं रहे। बिना पढ़े किसी भी दस्तावेज पर साइन नहीं करें। शत्रु हानि पहुंचाने का प्रयास करेगा। नौकरी में परिवर्तन नहीं करे, बॉस से बना कर रखे। सहकर्मियों पर अंधा विश्वास नहीं करे, कोई भी नुकसान हो सकता है। इस समय किसी तरह की यात्रा में कोई लापरवाही नहीं करे, सावधानी बरते। आर्थिक दृष्टिकोण से बहुत जरूरी है कि आप अपने खर्चों पर काबू रखें, संयम और धैर्य से अपनी पूरी कार्य क्षमता से मेहनत करें, सुनियोजित तरीके से घर परिवार और व्यवसाय में खर्च करें। बहुत जरूरी समय घर के इलेक्ट्रिक और इलेक्ट्रॉनिक आइटम को लेकर आपको सावधान रहना पड़ेगा। मोबाइल है, टेलीविजन है, फ्रिज है, इस तरह के चीज़ों को लेकर करंट जैसी चीज़ें, मतलब कि कहीं ना कहीं झटका लग सकता है। आपके सुख और स्वास्थ्य का ख्याल की प्रबल संभावना है, ख्याल रखना पड़ेगा। मानसिक दबाव, अनिद्रा, पुरानी बीमारी, नर्वस सिस्टम के प्रति सावधान रहना पड़ेगा। नियमित जांच के प्रति लापरवाही नहीं बरते। सारी उठापटक के बावजूद भी मैं ये कह सकता हूं कि पुरानी किसी योजनाओं से दोबारा काम कर सकते हैं, वहां से कुछ धन प्राप्ति के अवसर भी मिल सकते हैं।
विशेष सावधानी का स्व अवलोकन बहुत जरूरी, धैर्य और संयम से काम करें, बिना सोचे समझे किसी की मध्यस्थता नहीं करें, निजी रिश्तों में पवित्रता रखें, खान पान में परिशुद्धता और स्वास्थ्य को लेकर लापरवाही नहीं करें। और एक बहुत जरूरी बात वो है कि कान के कच्चे नहीं रहे। क्या उपाय करें? हर रोज सुबह सुबह अपने घर में गूगल का धूप सुबह और शाम करें और समय निकालकर मृत्युंजय मंत्र का जाप करने से कष्ट कम आएंगे। नमन बात करते हैं मिथुन राशि। मिथुन राशि वालों के लिए बुध लगन और चतुर्थ भाव के स्वामी होकर ग्यारहवें भाव में मेष राशि में वक्री होंगे। लगन आप, चतुर्थ आपका निजी सुख और एकादश भाव लाभ है। कामकाज के नए अवसर मिलेंगे, कामकाज में रुचि बढ़ेगी, धन प्राप्ति के अच्छे मौके मिलेंगे, अनावश्यक रोजगार संबंधी परेशान से मुक्ति मिलेगी, सुख के साधनों में वृद्धि होगी, जमीन जायदाद भूमि भवन वाहन का लाभ मिलेगा, आर्थिक स्थिति मजबूत होगी। गोचर संकेत दे रहा कि व्यवसाय में धन निवेश का पूरा लाभ मिलेगा, साझेदारी कार्य में सफलता मिलेगी, कार्य में अनावश्यक रूप से आ रही कार्य बाधाओं से छुटकारा मिलेगा और व्यवसाय में निर्णय सहज और शांत भाव से पारिवारिक सदस्य लेंगे तो अच्छा अवसर मिलेगा। नौकरी में प्रयासों के अनुकूल लाभ प्राप्त होगा, सरकारी मामलों में सफलता मिलेगी, प्रशासनिक अधिकारियों को उन्नति के अवसर प्राप्त होंगे, व्यवसाय नौकरी कामकाज के लिए मनोनुकूल सफलता है, रोजगार के साधन उपलब्ध होंगे, गुजारे लायक धन की प्राप्ति होगी। पारिवारिक दृष्टिकोण से समय संकेत दे रहा कि पिता और पिता तुल्य व्यक्तियों का पूर्ण आशीर्वाद और सहयोग मिलेगा। एक बात विशेष ध्यान रखें, लोग आपकी भावुकता का फायदा न उठा ले, बच कर रहे। आपकी इम्यूनिटी सिस्टम कमजोर है, थोड़ी सी सावधानी स्वास्थ्य को लेकर बरते, खान पान पर ध्यान दें, समय पर सोए, समय पर उठे, रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाने का प्रयास करें और खान पान में विशेष सुधार करें। इस समय किसी तरह का इन्फेक्शन न हो, इस बात पर विशेष ध्यान दें। युवा और विद्यार्थियों के कैरियर और एजुकेशन के हिसाब से उत्तम अवसर है। कैरियर और कामकाज, कारोबार, नौकरी, परेशानी का निवारण, नए जॉब संबंधी मसले और शिक्षा के क्षेत्र में सफलता मिलेगी। चौबीस दिन विशेष सावधानी क्या है? हेल्थ को लेकर सावधानी बरतें। स्वार्थपूर्ण नीति को अपने ऊपर हावी नहीं, खाली अपना ही नहीं स्वार्थ सोचे, नीति नियम सिद्धांतों का पालन करें और नशे से दूर रहे। उपाय क्या करें? हर रोज नित्य कर्म स्नान उपरांत भगवान गणपति के श्री चरणों में श्रद्धापूर्ण नमन करते हुए ग्यारह इलायची अर्पित करें चौबीस दिन, और वहीं बैठकर गणेश गायत्री सत्ताईस बार जाप कर दें। इलायची ग्यारह इलायची में एक इलायची का सेवन आप करें, बाकी दस इलायची लोगों में बांट दें। ये लगातार चौबीस दिन करना भाई, लाभ मिलेगा। नमन बात करते हैं कर्क राशि। कर्क राशि वालों के बुध द्वादश और तीसरे भाव के स्वामी होकर दसम भाव में वक्री होंगे मेष राशि में। नौ तारीख और बारह बारह नौ तारीख के बाद मीन राशि में प्रवेश कर जाएंगे। द्वादश भाव खर्चा है, इन्वेस्टमेंट है, कानूनी दांव पेच है, निजी पारिवारिक इशू के निजी बेड है, अस्पताल है, अध्यात्म विदेश है, और तीसरा भाव भाई बहन है, कम्युनिकेशन स्किल है, डॉक्यूमेंट्स है, पुरुषार्थ है, छोटी यात्रा है, और दसम भाव नौकरी है, व्यवसाय है, कामकाज है, जॉब है, स्टेटस है, पिता की स्थिति, राजनीतिक जीवन का लक्ष्य है। तो ये तीनों भाव प्रभावित हो रहे हैं कर्क राशि वालों, क्या रहेगा? तो मेरी गणना इस बात का संकेत रहेगी पिछली कारोबारी परेशानी से मुक्ति मिलेगी और स्वास्थ्य और पराक्रम उत्साह में वृद्धि होगी, कार्य के प्रति रुचि बढ़ेगी, व्यवसाय में मनोनुकूल कार्य सफलता के प्रबल योग, आर्थिक लाभ में बढ़ोतरी होगी, कार्य क्षेत्र में आपके साथ काम करने वाले सहकर्मियों का मनोनुकूल सहयोग प्राप्त होगा।
आपकी कार्य क्षमता में वृद्धि होगी। कार्य में गुणवत्ता बढ़ने के कारण उच्च अधिकारियों से प्रशंसा और प्रोत्साहन मिलेगा। नौकरी परिवर्तन करने का प्रयास नहीं करें, जो नौकरी है उसी में रहे, नहीं तो नुकसान हो सकता है। जो व्यवसाय आपका उस पर फोकस करें, नौकरी और व्यवसाय में परिवर्तन नहीं करें। एक बात ध्यान रखिए, इस समय भूमि, वाहन या किसी नए गैजेट में निवेश करेंगे तो नुकसान होगा। आर्थिक परिस्थितियां डावाडोल हो सकती है। यदि आप पार्टनरशिप में कोई काम करते हैं, किसी के साथ मिलकर कोई काम करते हैं, तो ये पूर्णता सावधानी का समय है। साझेदार और सहयोगियों की वजह से समाज और मार्केट में आपकी साख प्रभावित हो सकती है और उनकी वजह से प्रतिकूल परिस्थितियों का सामना करना पड़ सकता है। बुधवाणी, संचार, इंटरनेट से संबंध रखता है। गणनाएं संकेत दे रही कि इस समय व्यवसाय को लेकर व्हाट्सएप, फेसबुक और ट्विटर और इंस्टाग्राम को व्यवहारिक रूप से इस्तेमाल करें, नीति नियम सिद्धांतों का उल्लंघन नहीं करें, कानूनी दंड की प्रबल संभावना। अब राजनीति के क्षेत्र में तो भाषा शैली संयम रखना चाहिए, अन्यथा आपको परेशानी आ सकती है। यदि व्यक्तिगत निजी जीवन की बात करूं, पारिवारिक वातावरण तलखी का संकेत नजर आ रहा है। पारिवारिक सदस्यों में मनमुटाव, व्यर्थ का भय, भ्रम, भ्रांति के कारण अनावश्यक कलह का संकेत है। इस समय वैवाहिक जीवन की मर्यादा का पालन बहुत जरूरी है। अमर्यादित और अनैतिक संबंध मुसीबत में डाल सकते हैं। स्वास्थ्य के दृष्टिकोण कमर, कंधे, कान, नाक और गले संबंधी कोई समस्या आपको परेशानी का संकेत दे रही है। चिकित्सा में लापरवाही नहीं बरतें। कर्क राशि के युवा विद्यार्थियों के लिए कैरियर, कामकाज, कारोबार, नौकरी के दृष्टिकोण बुधदेव का वक्री होना, मेष और मीन राशि में संचरण करना, सफलता पाने के लिए लापरवाही से बचना होगा। पारिवारिक सदस्यों की सलाह को नजरअंदाज नहीं करें। शिक्षकों के साथ मधुरता का व्यवहार रखें और उनकी सलाह पर काम करें तो अच्छा रहेगा। विशेष सावधानी, कार्य राजनीतिक जोड़ तोड़ पर न पड़े। जहां आप काम करते हैं वहां राजनीतिक जोड़ तोड़ में नहीं पड़े, प्रतिद्वंदी परेशान कर सकते। विवादित सौदों में पूंजी निवेश नहीं करें। बुधदेव मेष राशि में वक्री होंगे और नौ को मीन राशि में चले जाएंगे। आर्थिक मामले में विशेष सावधानी चाहिए, यात्राओं में लापरवाही नहीं करें। उपाय क्या करें? हर रोज प्रातःकाल नित्य कर्म स्नान उपरांत अपने घर में पूजा शुद्ध देसी गाय का देसी घी का दीप प्रज्वलित करें और ओम ब्राम ब्रीम ब्राम स बुधाय नमः बुधदेव के बीज मंत्र का 27 बार जाप करें और लगातार 24 दिन करें। कष्ट और परेशानी से छुटकारा मिलेगा। नंबर नाइन पर बात करते हैं सिंह राशि। सिंह राशि में बुधदेव धन भाव और लाभ भाव के स्वामी होंगे, नहीं ग्यारहवें और दूसरे भाव के स्वामी होकर नवम भाव मेष राशि में वक्री होंगे। ग्यारहवा भाव आय है, लाभ है, इच्छाओं का है, सोशल सर्कल का है, मित्रों का है, और दूसरा भाव वाणी, कुटुंब, धन, बैंकिंग, भोजन, और नवम भाव धर्म है, पिता है, कंसिस्टेंसी, उच्च शिक्षा है। तो लाभ भाव, धर्म भाव और धन भाव, तीनों भाव प्रभावित हो रहे हैं सिंह राशि वालों। क्या संकेत है? गणना है कामकाज, कैरियर, कारोबार, आर्थिक परिस्थिति को लेकर सिंह राशि वालों को अच्छे अवसर का संकेत देगी। कुछ लाभ मिलेगा, अपनों का साथ मिलेगा, बुजुर्गों की सलाह मिलेगी और परिस्थितियां आपके अनुकूल रहेगी। संभव इस दौरान आर्थिक पक्ष सुदृढ़ हो, परंतु मेरी सलाह है निजी स्वार्थ को छोड़कर बाहर आए, अपने अहंकार पर काबू रखे, वाणी पर संयम रखे, किसी भी रूप में व्यर्थ के भय, भ्रम, भ्रांति को अपने ऊपर हावी नहीं होने दे, अपना भलाई नहीं सोचे, जिनके लिए काम कर रहे हैं उनका भी हित सोचे।
ये आवश्यक होगा इस चौबीस दिन, अन्यथा कार्यक्षेत्र में अनावश्यक परेशानियों का सामना करना पड़ेगा। पारिवारिक सदस्य, शिक्षक और मार्गदर्शक की बातों की अवहेलना न करें। संवेदनशील विषय विषय पर बिना सोचे समझे टिप्पणी न करें। परिवार को साथ लेकर चलना होगा। पारिवारिक सदस्यों के साथ तालमेल बिठाना बहुत जरूरी होगा। आप युवा है, विद्यार्थी, कैरियर, कामकाज, कारोबार, नौकरी, शिक्षा के क्षेत्र में कड़ी मेहनत, कठिन परिश्रम का फल मिलेगा। मेहनत और परिश्रम का पूर्ण फल आपको मिलेगा। कंपटीशन में सब सफलता मिलेगी, लेकिन व्यर्थ का भ्रमण, आलस, सोशल मीडिया पर रहना आपके लिए नुकसानदायक रह सकता है। विशेष सावधानी क्या सिंह राशि वालों, अहंकार पर काबू रखें, जीवन साथी को नाराज नहीं करें, अपनी गलतियों को दूसरों पर नहीं थोपे और जीवन में संतुष्टि का सहारा लेना बहुत जरूरी है। क्या उपाय करें? हर रोज नित्य कर्म में स्नान पर उगते हुए सूर्य को जल अर्पित करें। ओम ह्राम ह्रीम ह्राम स सूर्याय नमः, सूर्यदेव के बीज मंत्र का जाप करें और श्रद्धानुसार हर रोज हरा पालक गाय को खिला दे। नमन। और बात करते हैं कन्या राशि। कन्या राशि वालों के लिए बुधदेव दसम और लगन भाव का स्वामी होकर अष्टम भाव मेष राशि में वक्री होंगे। दसम भाव नौकरी है, व्यवसाय है, कामकाज है, जॉब है, स्टेटस है, पिता की स्थिति है, राजनीति और जीवन का लक्ष्य है। लगन भाव आप स्वयं में आपका व्यक्तित्व, आपकी हेल्थ है और अष्टम भाव स्वास्थ्य है, दुर्घटना है, गुप्त विद्या है, सिक्रेसी, ऑकल्ट साइंस है, ससुराल है, गुप्त धन है, सेल टैक्स है, ट्रांसफॉर्मेशन है। तीन भाव कन्या राशि वालों के लिए प्रभावित हो रहे हैं। क्या संकेत है? धन संबंधी परेशानी का निवारण होगा, आर्थिक पक्ष सुदृढ़ होगा और कहीं ना कहीं से धन जरूर मिलेगा। लेकिन नहीं, लेकिन मेरी बात को ध्यान दें, वहीं आपकी कमजोर निर्णय क्षमता के कारण अनावश्यक परेशानी का सामना भी करना पड़ेगा। आपकी कमजोर निर्णय क्षमता, अच्छे लाभदायक व्यवसायिक सौदे आपसे हाथ से निकल जाएंगे। नौकरी में सहकर्मी और बॉस से रिश्तों में तल्खी का संकेत है। नौकरी में इस समय अनावश्यक उठापटक और तनाव का संकेत नजर आ रहा है। आपका उन्नति का अवसर और आपका प्रमोशन बाधित हो सकता है। बहुत जरूरी इस समय व्यवसाय विस्तार से बचें। किसी तरह का पूंजी निवेश बिना बुजुर्गों की सलाह नहीं करें। जानकार व्यक्ति को दस्तावेज दिखाए बगैर साइन नहीं करें। बुध का वक्री होना और मेष और मीन राशि में संचरण करना कानूनी मामलों संबंधी कार्यों में आपकी पकड़ को प्रभावित कर सकता है। समय देकर आगे बढ़ने का प्रयास करें। यह समय अपनों को साथ लेकर चलने का है। गोचर पारिवारिक सदस्य आपसी मनमुटाव और भाई बहनों के साथ टकराव का संकेत दे रहा है। बहुत जरूरी आपसी मतभेद से बचे, उनके साथ रिश्तों में तलखी नहीं आए, विशेष ध्यान रखें। बुधदेव का वक्री होना इस बात का संकेत दे रहा है कि इस समय परिवार, व्यापार और घूमने फिरने के दृष्टिकोण से आप यात्रा पे जा सकते हैं, लेकिन यात्रा में सावधानी बहुत जरूरी है, ऐसा मुझे लग रहा है। यात्रा में कष्ट है, विशेष सावधानी बरतें। स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से कन्या राशि वालों के लिए ये चौबीस दिन सावधानी के हैं। विद्यार्थी और युवाओं के लिए कैरियर, कामकाज, कारोबार, नौकरी, शिक्षा के हिसाब से मेहनत, परिश्रम, संघर्ष का संकेत नजर आ रहा है। आपकी कार्यशैली की वजह से अनावश्यक परेशानियों का सामना करना पड़ता है। अपने क्रोध पर काबू रखें। विशेष सावधानी का है, तर्क वितर्क और वाद विवाद से बचे। पार्टनर से भेद नहीं छुपाए। असुरक्षा की भावना तनाव का कारण बनेगी और पार्टनर के साथ पारदर्शिता रखना बहुत जरूरी है।
क्या उपाय करें? हर रोज प्रातःकाल नित्य कर्म स्नान उपरांत भगवान सूर्य को जल देने के बाद गणपति के श्री चरण में शुद्ध देसी घी का दीपक जलाएं और वहीं बैठकर ओम गंग गणपते नमः इस मंत्र की एक माला जाप हर रोज करें लगातार चौबीस। और बात करते हैं तुला राशि। तुला राशि वालों के लिए बुधदेव नवम और द्वादश भाव के स्वामी होकर सप्तम भाव मेष राशि में वक्री होंगे। 9 अप्रैल को वक्री अवस्था में मीन राशि में प्रवेश करेंगे। नवम भाव भाग्य है, धर्म है, पिता है, उच्च शिक्षा है, कंसल्टेंसी है। और बारहवां भाव आपका खर्चा है, आपका व्यय है, इन्वेस्टमेंट है, कानूनी दाव पेच है, निजी पारिवारिक सुख है, निजी बैठ है, अस्पताल है, अध्यात्म विदेश है। और सप्तम भाव साझेदार, पार्टनर, जीवन साथी, विवाह और कामकाज। अब ये तीनों भाव बुधदेव प्रभावित कर रहे हैं। क्या संकेत मिल रहा है? तो कामकाज, नौकरी, कारोबार में इस समय परिवर्तन ना करें, वाणी में मधुरता बनाकर रखें, कर्मचारी को साथ लेके चले। इस समय किसी पर भी अंधा विश्वास करेंगे तो मोटा नुकसान होगा। और घर की सुविधा, सुख सुविधाओं के लिए कोई भी इलेक्ट्रॉनिक आर्ट आइटम खरीदे तो देखभाल करके खरीदे, अन्यथा नुकसान हो सकता है। नौकरी के क्षेत्र इस समय संयम और धैर्य से काम करने का संकेत नजर, अन्यथा प्रतिकूल स्थान परिवर्तन की प्रबल संभावना है, क्योंकि इस समय उच्च अधिकारी आपके कार्यों में बिना बिना कारण नुक्ताचीनी करेंगे, इसलिए आपसी मतभेद की संभावना नजर आ रही और इससे आपको बचना बहुत जरूरी। यह समय व्यवसाय विस्तार और पूंजी निवेश के लिए अनुकूल नहीं है। वक्री बुध इस बात का संकेत है कि बोल अमोलक बोल, हिये में तोल, पीछे बोल। पारिवारिक सदस्य समाज में किसी से भी बात करते समय शब्दों का चयन संतुलित होना चाहिए, अन्यथा मान सम्मान में कमी आ सकती है। स्वास्थ्य की दृष्टि में तुला राशि वालों के लिए खान पान पर ध्यान नहीं रखा, पेट संबंधी बीमारी, इन्फेक्शन की संभावना नजर आ रही। गोचर ये संकेत दे रहा है कि त्वचा संबंधी कोई इन्फेक्शन भी हो सकता है, सावधानी बरतें। विशेष सावधानी, कामकाज नौकरी में प्रतिकूल परिवर्तन का संकेत है, सावधानी से काम करें। दोस्तों पर अंधा विश्वास नहीं करें, सरकारी नियमों का उल्लंघन नहीं करें। व्यर्थ में अधिक समझदारी मुसीबत का कारण बने, यानी चतुराई नहीं दिखाए और व्यर्थ की गलतफहमी नहीं पाले तो अच्छा रहेगा। क्या उपाय करें? हर रोज प्रातःकाल नित्य कर्म स्नान उपरांत माँ भगवती के श्री में शुद्ध देसी घी का दीपक जलाए और वहीं बैठकर वहीं बैठकर सिद्धकुंजी का स्त्रोत के तीन पाठ करें। भीगे हुए मूंग पक्षियों को डालना आपके लिए बड़ा उत्तम रहेगा। नंबर नाइन। और बात करते हैं वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि वालों को बुधदेव अष्टम और एकादश भाव के स्वामी को छठे भाव मेष राशि में वक्री होंगे। अष्टम भाव स्वास्थ्य है, दुर्घटना है, गुप्त विद्या है, सिक्रेसी है, ऑकल्ट साइंस है, ससुराल है, गुप्त धन है, टैक्सेशन है, ट्रांसफॉर्मेशन है। और ग्यारहवां भाव आपकी इच्छाओं का, आपका सोशल सर्कल, आपके मित्रों का और आपके लाभ का और आय का भी है। ये ये तीन भाव वृश्चिक राशि वाले आपके प्रभावित हो रहे हैं। अब इन तीनों भावों से क्या संकेत मिल रहा है? क्योंकि छठा भाव कामकाज है, आपकी डेली रूटीन है, नौकरी है, कंपटीशन है, रोग है, कर्जा है, कानूनी है। तो पिछली कारोबारी और व्यवसायिक परेशानी से मुक्ति मिलेगी, व्यवसाय संबंधी वृद्धि के अच्छे अवसर मिलेंगे और रोजगार के साधन उपलब्ध होंगे। व्यवसाय में अच्छी तरह की और मुनाफा मिलेगा। साझेदारी के व्यवसाय में कुछ अवसर मिलेंगे अच्छे। नौकरी में है तो समय आपके लिए पूर्णतः सफलता का संकेत दे रहा है। मनोनुकूल कार्य करने का अवसर मिलेगा। आपकी कार्य की गुणवत्ता में बढ़ोतरी होगी। उच्च अधिकारी अगर और प्रशंसा की प्राप्ति होगी। निजी और व्यक्तिगत जीवन के दृष्टिकोण से इस बात का संकेत मिल रहा है पारिवारिक जीवन में थोड़ा सा तनाव है, निजी जीवन में टकराव की संभावना है, जीवन साथी के स्वास्थ्य को लेकर तनाव नजर आ रहा है, व्यक्तिगत निजी संबंधों में आपसी टकराव के कारण सगाई तक टूट सकती है। वृश्चिक राशि के युवाओं और विद्यार्थियों के लिए कैरियर एजुकेशन के हिसाब से अनुकूलता और लाभ का संकेत नजर आ रहा है। विशेष सावधानी, नौकरी में प्रतिद्वंदी परेशान कर सकते, मेहनत और परिश्रम का फल मन अनुकूल नहीं मिलने के कारण निराशा को अपने ऊपर हावी नहीं होने देना। निजी जीवन में अपनों के साथ वाद विवाद और मतभेद की प्रबल संभावना बचे। हेल्थ और नर्वस सिस्टम को लेकर सावधानी बरतें। उपाय क्या है? हर रोज प्रातःकाल नित्य क्रम में स्नान उपरांत भगवान शिव का कच्चे दूध से अभिषेक करें। हर हर महादेव का जाप करते, दूध या दही से हर रोज लगातार 24 दिन आप अभिषेक करते भगवान शिव को, तो आर्थिक सुधरता आएगी, नौकरी में सफलता मिलेगी और कामकाज बनेंगे। नमन। और बात करते हैं धनुराशि। धन राशि वालों के लिए बुधदेव सप्तम और दसम भाव के स्वामी होकर पंचम भाव मेष राशि में संचरण करेंगे। सप्तम भाव साझेदार है, पार्टनर है, जीवन साथी है, विवाह है और कामकाज का। दसम भाव नौकरी है, व्यवसाय है, कामकाज है, जॉब है, स्टेटस है, पिता की स्थिति है, राजनीतिक जीवन का लक्ष्य है। पंचम भाव आपकी रिलेशन है, संतान है, शेयर मार्केट है, सलाह है, मनोरंजन है, शिक्षा है, लर्निंग है। तो ये तीनों भावों को विशेष रूप से बुधदेव प्रभावित करेंगे। क्या संकेत है? कारोबार, नौकरी, आर्थिक दृष्टि से साहस और पराक्रम दिखाने वाला होगा। यदि व्यवसाय में, नौकरी में आपने अपने अधिकारों का प्रयोग किया, त्वरित निर्णय लिए, स्वनिर्णय जान लिया, थोड़ा सा कार्य में जोखिम जोखिम उठाया तो लाभ मार्ग प्रस्तुत होगा। आर्थिक पक्ष मजबूत होगा, कार्य विस्तार का मौका मिलेगा। जमीन जायदाद तो आप काम करें तो आपको विशेष सफलता मिलेगी। कंस्ट्रक्शन, एजुकेशन, आड़तिया, कॉन्ट्रैक्टर आप हैं तो लाभ के उत्तम अवसर है। आर्थिक पक्ष सुदृढ़ रहने के कारण नए व्यवसायिक संबंध बनेंगे, मल्टीनेशनल कंपनियों के साथ संबंध बनेगा। आप नौकरी में तो नई जिम्मेदारी के साथ साथ उन्नति के अवसर प्राप्त होंगे, नए प्रोजेक्ट पर काम करने का मौका मिलेगा, नई जिम्मेदारी के साथ नौकरी में उन्नति के साथ कार्य में धन लाभ भी अच्छा होगा। विद्यार्थियों और युवाओं के लिए कैरियर, कामकाज, कारोबार, शिक्षा के दृष्टिकोण से सफलता की प्रबल संकेत, मनोनुकूल सफलता की प्राप्ति होगी। परीक्षा परिणाम अनुकूल रहेंगे, परिश्रम और मेहनत का पूर्ण फल मिलेगा। विशेष सावधानी क्या, सट्टेबाजी से दूर रहे, जोखिम के कार्य में हाथ न डाले, संतान से तकरार से बचे और बड़बोलापन नुकसान दे सकता है। अत्यधिक आत्मविश्वास और अहंकार मुसीबत में डाल सकता है। उपाय क्या करें? हर रोज प्रातःकाल नित्य कर्म स्नान उपरांत भगवान सूर्य को जल देने के बाद तुलसी मैया के आगे कपूर का दीपक जलाए, कपूर का। बहुत अद्भुत उपाय है आपके लिए। नमन। और बात करते हैं मकर राशि। मकर राशि वालों के लिए बुधदेव छठे और नवम भाव के स्वामी होकर चतुर्थ भाव मेष राशि में वक्री होंगे और 9 अप्रैल को वक्री अवस्था में मीन राशि में प्रवेश करेंगे। छठा भाव कामकाज है, डेली रूटीन है, नौकरी है, कंपटीशन है, रोग है। नवम भाव भाग्य है, आपकी कंसल्टेंसी है, आपका उच्च शिक्षा है, धर्म है, पिता है, लंबी यात्रा है। और चतुर्थ भाव आपका निजी सुख है, घरेलू वातावरण है, सुख समृद्धि है, पारिवारिक सदस्य है, भूमि है, भवन है, मान है।
वाहन है, आपका सुख है, आपकी माता का है। तो कारोबार में सफलता के शुभ अवसर प्राप्त होंगे। कारोबार में परेशान से मुक्ति मिलेगी, नए कारोबारी संबंध बनेंगे और आर्थिक स्रोतों में वृद्धि होगी, आर्थिक लाभ बढ़ेगा। व्यवसाय में मजबूती आएगी। जो जातक फ़िल्म इंडस्ट्री में है, कला में है, संगीत में है, खेल में है, चिकित्सा में है, खनन में है, पेट्रोल के व्यवसाय में या ज़मीन जायदाद प्रॉपर्टी सेल और परचेज में है, ट्रांसपोर्ट में है, टूरिज़्म में है, फ़िल्म इंडस्ट्री में है, व्यापार में सफलता के अच्छे होंगे, कामकाज के अच्छे मौके मिलेंगे। पारिवारिक सदस्य बैठने का शुभ अवसर मिलेगा, पारिवारिक पैतृक संपत्ति के मसलों का सुलटारा होगा, छोटे भाई बहनों का पूरा साथ मिलेगा, सुख और समृद्धि में वृद्धि होगी, पारिवारिक सुख साधनों पर खर्च बढ़ेगा, लेकिन वातावरण पारिवारिक अनुकूल रहेगा। युवा और विद्यार्थियों के लिए कामकाज, कारोबार, नौकरी के हिसाब से उत्तम अवसर, नया जॉब मिल सकता है, जॉब में प्रमोशन हो सकता है या व्यवसाय विस्तार का मौका भी मिलेगा, पूर्ण सफलता है। मेहनत और परिश्रम में पूर्ण फल मिलेगा। मनन को स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटी में दाखिला संबंधी समस्या भी छुटकारा मिलेगा। विशेष क्या संकेत है? चुनौतियों का सामना करना पड़ेगा तो चुनौतियों से न घबराए, स्वास्थ्य को लेकर लापरवाही नहीं करें और पारिवारिक रिश्तों में तनाव नहीं आए, इसके लिए आपको ध्यान देना होगा। क्या उपाय करें? हर रोज प्रातःकाल नित्य स्नान उपरांत भगवान सूर्य को जल देने के बाद श्रद्धानुसार उड़द एक मुट्ठी, दो मुट्ठी, चार मुट्ठी, उसमें थोड़ा सा गुड़ डाल दीजिए और गाय को अपने हाथ से खिला दीजिएगा, कष्ट और परेशान से छुटकारा मिल जाएगा। नुमाना बात करते हैं कुंभ राशि। कुंभ राशि वालों के लिए बुध पंचम और अष्टम भाव के स्वामी होकर तीसरे भाव मेष राशि में वक्री होंगे और 9 अप्रैल को वक्री अवस्था में मीन राशि में प्रवेश कर जाएंगे। पंचम भाव रिलेशन है, संतान है, शेयर मार्केट है, सलाह है, मनोरंजन है, शिक्षा है, लर्निंग है। अष्टम भाव स्वास्थ्य, दुर्घटना, गुप्त विद्या, सिक्रेसी, ऑकल्ट साइंस, ससुराल, गुप्त धन, सेल टैक्स, ट्रांसफॉर्मेशन। तीसरा भाव भाई बहन है, कम्युनिकेशन स्किल है, डॉक्यूमेंट है और पुरुषार्थ और छोटी यात्रा का। इस संपूर्ण ग्रह योगायोगों का ध्यान में रखते हुए बात करूं, क्योंकि अभी ये मेष राशि में है और ये फिर मीन राशि में आ जाए तो क्या संकेत मिल रहा है? तो मेरी गणना ये संकेत दे रही कुंभ राशि वालों कि कामकाज, कारोबार, नौकरी में आर्थिक दृष्टि रुके हुए काम बनेंगे, व्यवसाय में किए गए परिश्रम का अनुकूल लाभ मिलेगा, पिछली योजनाओं को पूरा करने का अवसर मिलेगा, नौकरी के क्षेत्र में पूर्ण सफलता और उन्नति का अवसर प्राप्त होगा। लंबे समय से आपका रुका हुआ इंक्रीमेंट, प्रमोशन की प्राप्ति का प्रबल संकेत है। मार्केट में आपकी साख बढ़ेगी, व्यवसाय में मनोनुकूल सौदे नए ऑर्डर मिलेंगे। नौकरी और व्यवसाय के दृष्टिकोण से इस समय आपके मनोबल और साहस और पराक्रम में वृद्धि होगी। इस समय नए कार्य में शुरुआत आप कर सकते हैं, यदि आप नौकरी में जॉब परिवर्तन नहीं करें, ये ध्यान रखें, नौ, नौकरी के में परिवर्तन नहीं करें। पारिवारिक वातावरण ठीक रहेगा, परिवार के साथ बैठने का मौका मिलेगा, जीवन साथी और भाई बहनों के साथ व्यर्थ का भरम भय भरम भय भ्रांति, गलतफहमियां, परेशानी का कारण बन सकते हैं, इससे आपको बचना पड़ेगा। वैसे पारिवारिक सदस्यों, माता पिता, भाई बहन और जीवन साथी का सहयोग अच्छा रहेगा, आपको उनका पे विश्वास करना है। संतान संबंधी परेशानी से छुटकारा मिलेगा, आपके सहयोग से संतान को अपने कार्य में पूर्ण सफलता और लाभ मिलेगा। संतान इस समय आपके लिए सहयोगी साबित होगी। संतान के सहयोग से पारिवारिक समस्या से छुटकारा मिलेगा, माता के सहयोग से खुशियां मिलेगी। कुंभ राशि के युवा और विद्यार्थियों के लिए ये समय कामकाज को लेकर, कारोबार को लेकर, नौकरी को लेकर, शिक्षा को लेकर पूर्ण सफलता का संकेत दे रहे हैं। विद्यार्थियों के इसमें शानदार उपलब्धियों का संकेत है। प्रतियोगी परीक्षाएं, विभागीय परीक्षा, नौकरी संबंधी परीक्षा का परिणाम अच्छे रहेंगे। विशेष सावधानी, लंबी दूरी की यात्रा स्वयं वाहन चलाकर नहीं करें, नशा से दूर रहे, संतान पक्ष को लेकर लापरवाही नहीं और अत्यधिक आत्मविश्वास और अहंकार से बचे। क्या उपाय करें? श्रद्धानुसार सवा किलो मूंग हरे कपड़े में बांधकर अपने ऊपर से सात बार उतार अपने पलंग के नीचे रख दे और प्रातःकाल ब्रह्म मुहूर्त में या राहुकाल के दौरान ये पोटरी किसी विधवा स्त्री को दान में दे दे। 24 अप्रैल तो जितने बुध, बुध, बुधवार आए ये उपाय आप करेंगे तो आपके कष्ट मिटेंगे। नमन। और बात करते हैं मीन राशि। मीन राशि वालों के लिए बुध चतुर्थ और सप्तम भाव के स्वामी होकर दूसरे भाव मेष राशि में वक्री होंगे और 9 अप्रैल को वक्री अवस्था में मीन राशि में संचरण करें। दो राशियों में संचरण करेंगे अप्रैल में बुधदेव, मेष और मीन, और वक्री अवस्था में, और तीन भाव प्रभावित करेंगे, चतुर्थ, सप्तम और दूसरा भाव। चतुर्थ भाव घरेलू वातावरण है, आपकी माँ का है, आपका सुख है, आपका गाड़ी है, आपका घर है, आपकी जमीन जायदाद है, पारिवारिक सदस्य है, सुख समृद्धि है। सप्तम भाव आपके विवाह है, जीवन साथी कामकाज का है, डेली इनकम का है, पार्टनर का है, साझेदार का है। दूसरा भाव वाणी है, कुटुंब है, धन है, बैंकिंग है, भोजन है। तो कामकाज और व्यापार को लेकर सावधानी मीन राशि को बरतनी पड़ेगी। नक्षत्र गणनाओं का संकेत मिला इस समय आपके कारोबार में, कामकाज में सही समय पर सही निर्णय नहीं लेने की वजह से कैरियर, कारोबार, काम, कामकाज में अनावश्यक उठापटक और अनिश्चितताओं का सामना करना पड़ेगा। कामकाज और कारोबार में धन हानि का संकेत है। ज्योतिष अनुभव यही कहता है कि इस समय मीन राशि वालों को व्यवसाय में पूंजी निवेश से बचना चाहिए। आपकी कार्यशैली शालीनतापूर्ण रहेगी, आपका मिजाज, आपका मूड बहुत ही सकारात्मक विनम्र भाव से पड़ा रहेगा। आप चीज़ों को, रिश्तों को सहज भाव से समझने की कोशिश करेंगे, परंतु आप जो समझना चाहते वो समझने में असक्षम रहेंगे। इस समय आपका थॉट प्रोसेस उच्च कोटि का है, रचनात्मक रहेगा, लेकिन आप थोड़ा सा अपने तरीके से सोचेंगे। जो, जो जि, जिस गाइडलाइन में आपको चलना उसमें नहीं चल पाएंगे, तो उस पर थोड़ा सा ध्यान देना है। नौकरी में है, सरकारी नौकरी में है, तो कार्य स्तर पर थोड़ा सा सूझबूझ से काम करें। सहकर्मी और बॉस को साथ लेकर चले। आप अकाउंटेंट है, सीए है, बैंक में काम करते हैं, इस अवधि में आपको लाभदायक प्रसन्न और सफलता मिलेगी। कैरियर और एजुकेशन, कामकाज, कारोबार, नौकरी, शिक्षा के दृष्टिकोण से युवा और विद्यार्थियों के लिए सफलता से भरा दिन रहेगा। विषय पर आपकी पकड़ अच्छी रहेगी। कारोबार में, नौकरी में अच्छा अवसर मिलेगा। विशेष सावधानी क्या है? कानूनी मसलों में सावधानी बरतें, प्रतिद्वंद्वियों से सावधान रहें, विवादित सौदों में पूंजी निवेश नहीं करें। उपाय क्या है? हर रोज प्रातःकाल नित्य क्रम स्नान उपरांत माँ भगवती दुर्गा के मंदिर में जाकर गाय का शुद्ध देसी घी का दीपक जलाए और हर रोज लगातार 24 अप्रैल तक अर्गला स्रोत के तीन पाठ सुबह और शाम करें। कष्ट और परेशान से छुटकारा मिटेगा। नमस्कार दर्शकों, मित्रों, साथियों, ये था बारह के बारह राशियों का राशिफल। नक्षत्र गणनाओं के आधार पर मेरा निजी आकलन कि बुधदेव का मेष राशि में वक्री होना और वक्री अवस्था में मीन राशि में संचरण करने का प्रभाव आपकी राशियों पर क्या पड़ेगा, वो मैंने अपने अनुभव के आधार पर आकलन आपके सामने रखा। न भय, न भ्रम, न भ्रांति, न विवाद, न तर्क, सेकंड ओपिनियन का अधिकार आपका था, आपका है, आप ही का रहेगा। मानो न मानो ये आपकी मर्जी। कोई भूल हो गई हो तो दोनों हाथ जोड़कर क्षमा मांगता हूँ। आप सुखी रहें, आप स्वस्थ रहें, समृद्धिशील रहें। शनिदेव के चरणों में मेरी प्रार्थना। नमो नारायण। राजस्थान का हर व्यक्ति जानता है कि daati maharaj गायों से बहुत प्यार करते हैं, बेटियों से बहुत प्यार करते हैं। हजारों सैकड़ों बेटियों के लिए जीवन के लिए मैंने अपना संपूर्ण जीवन दिया है और ये मेरा शौक था, मेरी राष्ट्र की धरोहर थी और ये करना मेरा कर्तव्य और कर्म था। मैं आपको किसी वजह से नहीं सुना रहा हूँ, बस खाली बता रहा हूँ कि ये मेरा जीवन का लक्ष्य रहा है। मनुष्य हूँ और मानव होने के नाते मेरा कर्तव्य है कि मैं अपनी राष्ट्र की सेवा करूं। मैं इस राष्ट्र का नागरिक हूं। 30 सालों से मैं बेटी बचाओ और गौ सेवा में अपना जीवन इस राष्ट्र के साथ लगाया है। वर्तमान परिस्थितियां आर्थिक दृष्टिकोण से मेरी अनुकूल नहीं है। धन नहीं मांग रहा हूं कि मुझे आप पैसे दीजिए, नहीं, पहले भी कभी नहीं मांगा और अब भी मैं नहीं कह रहा हूं। और ये मेरा अहंकार नहीं है, क्योंकि धन को लेकर मैं राष्ट्र के सामने कभी नहीं आया था। हमेशा मैंने ये कहा कि साहब सेवा करिए आप, मैं भी सेवा करता हूं, आप भी सेवा करिए, धन नहीं चाहिए। लेकिन वर्तमान में जो आर्थिक परिस्थिति है वो मेरे को ये कहने के लिए मजबूर कर रही है कि शनिधाम गौशाला की गायें दुखी नहीं रहे, इसके लिए मुझे आपका सहयोग चाहिए। और सहयोग के लिए मैं स्वयं आपके साथ खड़ा हूं आपकी समस्याओं के समाधान के लिए। भाई आप अपनी जन्म कुंडली का अवलोकन कराना चाहते हैं, आप अपनी जन्म कुंडली बनाना चाहते हैं, आपको बहुत सी चीजों की जानकारी चाहिए, तो मैं आपके साथ खड़ा रहूंगा, पूरे साल खड़ा रहूंगा, जब तक जीऊंगा तब तक खड़ा रहूंगा। नंबर आ रहा है, इन नंबरों पर संपर्क करिए, आप मेरे से बात करिए, लेकिन इसकी एवज में गायों के लिए चारे की व्यवस्था कर लीजिए। और इसीलिए मैंने कहा था कि भाई थोड़ा दिन इस समय मैं परेशानी में हूं और मेरी गायें चारों को लेकर थोड़ी सी परेशान हैं, ऐसा हृदय से आया। लोगों ने कहा कि राष्ट्र आपसे प्यार करता है daati maharaj, एक बार निवेदन करिए। तो मैं दान नहीं मांग रहा हूं, फिर भी मैं अभी भी मैं मेरा ये अहंकार नहीं है साथियों, मेरा राष्ट्र सर्वोपरि है। मैं ये नहीं कह रहा हूं, मैं ये कह रहा हूं मैं परिश्रम करूंगा आपके लिए और परिश्रम के एवज में गायों के लिए चारे की व्यवस्था करिए। शनि भगवान आपकी रक्षा करे और आपका जीवन सदा खुशियों से भरा रहेगा, ऐसा मेरा निवेदन। और वे लोग जो सक्षम है, सामर्थ्यवान है और जिन्हें daati maharaj के ज्योतिषीय समाधान की आवश्यकता नहीं, तो उनको मेरा प्रणाम। क्योंकि बहुत से लोगों को मैंने देखा है पिछले एक महीने में लगभग लगभग 20 से 25-50 लोग ऐसे भी हैं जिन्होंने शनिधाम गौशाला में 2100 रुपया चारा कर दिया है। मैं उन सब के प्रति अपना आभार प्रकट करता हूं और ये सहयोग मैं जीवन भर याद रखूंगा। मित्रों, समय ऐसा है कि मेरी परिस्थिति आर्थिक दृष्टिकोण से अनुकूल संकेत नहीं दे रही है, इसलिए मैंने राष्ट्र से कहा कि शनिधाम गौशाला में परेशानी नहीं चाहिए। सरकार सपोर्ट कर रही है, अपनी सीमाओं में रहते हुए जो सरकार करती है, लेकिन उससे पूरा नहीं पड़ता है, ये आप भी जानते हैं। शासन की अपनी एक सीमा है और अपनी मर्यादा है, और शासन के पास और बहुत से काम है। लेकिन फिर भी मैं आप सभी का धन्यवाद देते हुए हृदय से पुनः एक बार निवेदन करना चाहता हूँ कि आपको लगता है कि daati maharaj के साथ शनिधाम गौशाला में खड़ा रहना है, तो नंबर है, जरूर सहयोग करें। मेरा कोई दबाव नहीं है, प्रार्थना थी। ओम नमो नारायण, ओम नमो।